नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं Pathaan movie के बारे में और इसके बारे में बहुत ही बड़ा खुलासा हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर Pathaan movie के मेन विलन की बात करें तो मेन विलन जॉन इब्राहिम नहीं है बल्कि कोई और है। जी हाँ दोस्तों, Pathaan movie के क्लाइमेक्स का दरअसल खुलासा हो गया है, जिससे कि मेकर्स को हो सकता है भारी भरकम नुकसान। सोशल मीडिया में वायरल हो रही खबरों की माने तो लीड रोल में जो विलन है Pathaan movie का जॉन इब्राहिम, दरअसल जॉन इब्राहिम नहीं है मेन विलन, क्योंकि जब Pathaan movie का ट्रेलर आया था तो ट्रेलर में ये दिखाया गया था कि मेन विलन है जॉन इब्राहिम और जो कि दीपिका पादुकोण हैं वो पठान यानी कि शाहरुख खान की लवर हैं, ये ट्रेलर में दिखाया गया है। लेकिन अब इसमें सवाल उठ रहे हैं और हालांकि कई नेटिजन्स का तो ये भी मानना है कि इसमें जो लीड विलन है वो जॉन इब्राहिम नहीं बल्कि दीपिका पादुकोण है। जी हाँ दोस्तों, दीपिका पादुकोण इसकी मेन विलन हो सकती हैं अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो। और ये भी बताया जा रहा है कि जब ये ट्रेलर आ गया था, ट्रेलर को देखने के बाद इस चीज़ का अनुमान लगाया गया है कि इस Movie का मेन विलन दीपिका पादुकोण है और इससे बहुत ही बड़ा जो सस्पेंस था, वैसे कि शाहरुख खान तो चार साल बाद ही कमबैक कर रहे हैं Pathaan movie को लेकर के और यशराज बैनर की ये Movie है तो ट्रेलर में सब कुछ नहीं दिखाया जा सकता, इतना तो वो भी मानते हैं, इसलिए उन्होंने कुछ सस्पेंस बचा के रखे हुए थे। हालांकि अब इस सस्पेंस का खुलासा होता जा रहा है और धीरे-धीरे अब ये बात बहुत तेज़ी में फैल रही है कि Pathaan movie का जो मेन विलन है वो दीपिका पादुकोण हो सकता है। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या दीपिका पादुकोण Pathaan movie की मेन विलन है कि नहीं? कमेंट में हमें ज़रूर बताइए और मेरे video को लाइक करिए, चैनल को subscribe kariye कि आप तक सबसे पहले हमारी video पहुंच सके। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम आपसे अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।